आ, दोस्तों इससे पहली वीडियो में मैंने कुछ ऐसी कंपनी के नाम आपको बताए थे जिसमें 10 साल पहले अगर आपने 1 लाख इन्वेस्टमेंट की होती तो आज वो 1 लाख रुपए आपको करोड़पति बना देता। एक कंपनी तो आपको 11 करोड़ से ऊपर कमाई करके देती। दोस्तों उस वीडियो में आपके बहुत सारे कमेंट आए और आपने पूछा कुछ ऐसी कंपनी के नाम बताए जो फ्यूचर में मल्टी बैगर रिटर्न दे सकते हैं। तो मैंने 5 कंपनी के नाम ढूंढ के निकाले हैं जो आपके 1 लाख को 5 करोड़ बना सकते हैं और आपके करोड़पति बनने की इच्छा भी पूरी कर सकते हैं। तो उन कंपनी के नाम बताने से पहले कुछ बातें क्लियर कर देना चाहता हूं, तो बातें थोड़ी ध्यान से सुने। दोस्तों ये काफ़ी सीरियस वीडियो है क्योंकि आपके पैसों का सवाल है। अगर आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हो तो आपको लॉस भी हो सकता है। तो एक सेकेंड भी वीडियो को स्किप ना करें। अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो वीडियो को आप अभी के अभी छोड़ दीजिए और जब आपके पास टाइम हो तब इस वीडियो को आराम से देखना। और दूसरा पॉइंट है patience is key to success. और जो तीसरा पॉइंट है मार्केट में डर नहीं, रिस्क काम करता है। दोस्तों लास्ट बात ऐड करना चाहूँगा, ये वीडियो एजुकेशन पर्पज़ से बनाया गया है। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो अपनी रिसर्च भी ऐड कीजिए। दोस्तों पहला बेस्ट मल्टीबैगर स्टॉक TCS है। दोस्तों TCS एक IT company है और दोस्तों मेरा मानना है टाटा जैसा इंसान आपको कहीं नहीं मिल सकता है, तो इससे अच्छी IT company कोई नहीं हो सकती है। तो यह कंपनी 46 कंट्री में अपना बिजनेस को रन करती है। TCS मार्केट कैप के हिसाब से इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है। 1 लाख करोड़ से भी ऊपर का मार्केट कैप है। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, बहुत कम कर्जा है जो आज ही दे सकती है। लास्ट 3 सालों में अच्छा रिटर्न ऑन इक्विटी दिया है, ऑलमोस्ट 34% के आसपास। कंपनी अच्छा डिविडेंड पे कर रही है अपने शेयर होल्डर को हर साल। TCS के नेट प्रॉफिट एंड लॉस 10 सालों के काफ़ी अच्छे हैं जो हर साल इंक्रीज़ हो रहे हैं। 2019 का प्रॉफिट 31,472 करोड़ था और जो 2020 में बढ़कर 32,430 करोड़ हो गया। और अगर अर्निंग पर शेयर की बात करूँ तो उसमें भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। 2020 में अर्निंग पर शेयर 86.19 था। स्टॉक का शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं जिसमें हमें पता लगेगा कि प्रमोटर का कितना पैसा स्टॉक में है और किन किन बड़े इंस्टीट्यूशन का पैसा लगा है। प्रमोटर स्टॉक में 72% है, एफ I I stock में 16% है, डी I I stock में 7.85% है, थोड़ी सी गवर्नमेंट की भी होल्डिंग है और सबसे बड़ी बात स्टॉक में पब्लिक की होल्डिंग मात्र 4% है जो काफ़ी कम है। इस वजह से ये मल्टीबैगर स्टॉक है। एक एडवाइस देता हूँ, जिन स्टॉक में promoters, F I I, D I I का पैसा अच्छा लगा होता है उसको कभी भी नहीं बेचना चाहिए। इन्हीं रीजन से ये स्टॉक मल्टीबैगर स्टॉक हो सकता है जिसने पास में अच्छी रिटर्न दिखाई है और फ्यूचर में भी मल्टीबैगर रिटर्न दिखा सकता है। तो दोस्तों हमारा जो दूसरा मल्टीबैगर स्टॉक है वो है हमारा Bajaj Finance Ltd. ये एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है और जो कंपनी बेसिकली डील करती है कंज्यूमर फाइनेंस में, SME, commercial lending and wealth management. दोस्तों मेरा मानना है कि इससे best non banking financial company इंडिया में कोई नहीं है अभी तक। देख लेते हैं इस कंपनी के बारे में, प्रॉफिट एंड लॉस कैसा है, इसकी बुक्स हमें कैसी लगती है। दोस्तों कंपनी का जो मार्केट कैप है वो तीन लाख करोड़ से भी ज़्यादा है। देख सकती हो दोस्तों नेट प्रॉफिट में लगातार इसमें एक अच्छा खासा ग्रोथ नज़र आ रही है और लगातार ये कंपनी एक अच्छा प्रॉफिट शो कर रही है अपने बुक्स में और साथ में ईपीएस में भी एक अच्छी ग्रोथ नज़र आ रही है। दोस्तों एफ आई ट्वेंटी में जो इसका प्रॉफिट था वो था 4881, जो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट 10% अप है। अब इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न एक बार देख लेते हैं तो आपको देखने को मिल सकता है इससे प्रमोटर की जो होल्डिंग है ऑलमोस्ट 56% के आसपास है और एफ I I's का भी पैसा इस स्टॉक में इन्वेस्ट है, 21% के आसपास की उनकी होल्डिंग है। दोस्तों हमारे घरेलू निवेशक डी I I का पैसा भी इसमें इन्वेस्ट है ऑलमोस्ट 11% के आसपास। और दोस्तों आप देख सकते हो पब्लिक इसमें ऑलमोस्ट 11.5% के आसपास है। तो दोस्तों पब्लिक इसमें काफ़ी कम है। दोस्तों जैसे मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि जिस स्टॉक में प्रमोटर, एफ I I और डी I S का, का पैसा होता है तो डेफिनेटली स्टॉक को हमें बाय करके चलना चाहिए, अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए। दोस्तों हमारा तीसरा मल्टीबैगर स्टॉक Hindustan Unilever है। ये एक कंज्यूमर गुड्स कंपनी है। इस कंपनी के प्रोडक्ट्स हम रोजाना यूज़ करते हैं हमारे घर में। डेफिनेटली ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। बेसिकली जो ये प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है उसमें beverages, cleaning products, personal care products, water purifiers, fast moving consumer goods आते हैं। तो एक बार देख लेते हैं कंपनी मुझे क्यों पसंद आती है। कंपनी का मार्केट कैप ऑलमोस्ट छः लाख करोड़ के आसपास का है। डिविडेंड यील्ड भी कंपनी का काफ़ी अच्छा है, वन परसेंट के आसपास। तो कंपनी एक अच्छा डिविडेंड पे करती है। अगर दोस्तों आप ऐसी कंपनी ढूंढ रहे हो जो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री हो, तो जी हाँ, ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है जिसमें आप भरोसा कर सकती हो। कंपनी का लास्ट तीन सालों में अच्छा रिटर्न इक्विटी है। जैसे मैंने आपको बताया कंपनी अच्छा डिविडेंड पे करती है अपने शेयर होल्डर को। तो मैंने इसके प्रॉफिट एंड लॉस खोल रखे लास्ट दस सालों के। दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है जो कंपनी के नेट प्रॉफिट है लगातार उसमें एक ग्रोथ नज़र आ रही है और मार्च 2020 में इसको सड़सठ सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ है। तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में हर साल ये कंपनी एक अच्छा प्रॉफिट शो करती रहती है अपने बुक्स में और अर्निंग पर शेयर में भी अच्छी ग्रोथ नज़र आ रही है। तो डेफिनेटली स्टॉक को अपने रडार में रखिए। बात करते हैं इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो सिक्सटी टू परसेंट के आसपास है। एफ I I का पैसा भी इसमें इन्वेस्ट है ऑलमोस्ट साढ़े चौदह परसेंट के आसपास और डी I I का पैसा भी इसमें इन्वेस्ट है ऑलमोस्ट ग्यारह परसेंट के आसपास और जो पब्लिक है वो मात्र तेरह परसेंट के आसपास स्टॉक में है। अगर ओवरऑल स्टोरी मैं बोलूँ स्टॉक की तो promoter, F I I, D I सबका पैसा इस स्टॉक में है और, और पब्लिक इसमें बहुत कम है। तो डेफिनेटली आपको ये स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। एक कंज्यूमर गुड्स कंपनी है जो फ्यूचर में मुझे लगता है आपको डेफिनेटली एक अच्छी रिटर्न देके जा सकती है। हमारा चौथा मल्टीबैगर स्टॉक Asian Paint है। The company is engage in the business of manufacturing, selling and distribution of paints and coating.
और दोस्तों मेरा ये मानना है इंडिया जितना मॉडर्न होता जाएगा इसकी डिमांड और बढ़ती चली जाएगी, क्योंकि लोग कभी पेंट करना बंद नहीं करेंगे। तो इसलिए एक पेंटिंग स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। दोस्तों जो Asian Paint का मार्केट कैप है वो ढाई लाख करोड़ से ऊपर का है। दोस्तों Asian Paint कंपनी भी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। लास्ट तीन सालों में इसने अच्छा रिटर्न ऑन इक्विटी हमें दिया है ऑलमोस्ट 26% के आसपास। तो लास्ट दस सालों का प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूं तो इसके प्रॉफिट में भी लास्ट दस सालों में एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है और मार्च 2020 का इसका प्रॉफिट ऑलमोस्ट सत्ताईस सौ करोड़ के ऊपर था और अर्निंग पर शेयर में भी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब एक बार देख लेते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। दोस्तों प्रमोटर की होल्डिंग ऑलमोस्ट 52% से ज़्यादा है और एफआईआई की होल्डिंग 19% से ज़्यादा है। और दोस्तों डीआईआई का भी पैसा इस पर इन्वेस्ट है, ऑलमोस्ट 8% के आसपास उनकी होल्डिंग है और थोड़ा सा गवर्नमेंट की भी होल्डिंग है। और दोस्तों पब्लिक, जो जनरल पब्लिक जिसकी मैं बात करता हूँ, मात्र 19% के आसपास उनकी होल्डिंग है। तो दोस्तों इन्हीं रीजन से मुझे लगता है Asian Paint में एक मल्टीबैगर स्टॉक हो सकता है। तो हमारा पांचवा मल्टीबैगर स्टॉक है Reliance. Reliance owns businesses across India, engage in energy, petrochemicals, textile, natural resources, retail and telecommunication. तो दोस्तों ये कंपनी इंडिया की हर व्यक्ति की जेब में राज करता है और, और कहा जाता है ये निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स का राजा है। और मेरा मानना है अगर आपने अपने पोर्टफोलियो में राजा को जगह नहीं दी तो सिपाहियों को रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब देख लेते हैं Reliance की प्रॉफिट एंड लॉस, ये एक स्टॉक मुझे क्यों पसंद आता है। इसका मार्केट कैप 12 लाख करोड़ से भी ज़्यादा है और ये इंडिया की लार्जेस्ट मार्केट कैप कंपनी है। दोस्तों देख सकते हो स्क्रीन में आपको इसके 10 साल के प्रॉफिट देखने को मिल रहे होंगे और इसके प्रॉफिट में भी कंटिन्यूसली एक ग्रोथ देखने को मिल रही है। और एफ आई ट्वेंटी का जो इसका प्रॉफिट था वो उनतालीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का था और अर्निंग पर शेयर में भी एक अच्छी खासी ग्रोथ नज़र आ रही है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो दोस्तों देख सकते हो प्रमोटर लगातार अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं और करंटली जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो 50% से ज़्यादा है और एफ आई आई अपना पैसा भी लगातार इसमें इंक्रीज कर रहे हैं, इनकी होल्डिंग भी ऑलमोस्ट 25% से ज़्यादा है और डी आई आई भी इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं और उनकी जो होल्डिंग है वो 13% से ज़्यादा है। और जो पब्लिक की मैं बात करता हूँ दोस्तों, पब्लिक मात्र इसमें 11% के आसपास है। दोस्तों ओवरऑल मैं बात करूं तो प्रमोटर, एफआईआई, डीआईआई और गवर्नमेंट का पैसा इसमें इन्वॉल्व है, तो बड़ा पैसा Reliance में लगा हुआ है, तो डेफिनेटली आप भी इसमें अपना थोड़ा सा पैसा लगा सकते हो। इसी रीजन से मुझे ये स्टॉक अच्छा लगता है।
दोस्तों हमारा लास्ट यानी छठा मल्टीबैगर स्टॉक Eicher Motors है। बेसिकली ये मोटरसाइकिल एक कॉमर्शियल व्हीकल मैन्युफैक्चर करता है अक्रॉस इंडिया। दोस्तों इंडिया में मोटरसाइकिल लेना हर किसी का एक सपना होता है। जब से आयशर मोटर की बुलेट आई है लोग पागल है बुलेट के लिए और लाइफ में एक बार इसको राइड करना चाहते हैं तो राइड करने के लिए आपको बुलेट को ख़रीदना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से फ्यूचर में इसकी डिमांड बहुत रह सकती है स्टॉक की, इसलिए इस स्टॉक को भी आपको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए। देख लेते हैं ये स्टॉक बुक्स के अकॉर्डिंग मुझे क्यों पसंद आता है। दोस्तों आयशर मोटर का मार्केट कैप मात्र छियासठ हज़ार आठ सौ अट्ठावन करोड़ का है। दोस्तों आयशर मोटर भी ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है और इसने भी लास्ट तीन सालों में रिटर्न ऑन इक्विटी 25% के आसपास प्रदान की है। तो लास्ट दस सालों का मैंने आपके सामने स्क्रीन में प्रॉफिट खोला हुआ है, तो देख सकते हो जो नेट प्रॉफिट है लगातार इंक्रीज हो रहा है और अर्निंग पर शेयर में भी अच्छी खासी ग्रोथ नज़र आ रही है। तो इन्हीं वजह से मुझे लगता है डेफिनेटली आपको इस स्टॉक को भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए। अब बढ़ते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ। देख सकते हो प्रमोटर, एफआईआई, डीआईआई, गवर्नमेंट सबका पैसा इसमें लगा हुआ है। अगर मैं बात करूँ प्रमोटर्स की होल्डिंग तो 49% के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग है और एफआईआई की होल्डिंग 28% के आसपास है और डीआईआई की होल्डिंग ऑलमोस्ट 9% से ज़्यादा है और थोड़ा बहुत गवर्नमेंट का भी स्टेक इसमें है। अगर मैं बात करता हूँ हमारे रिटेल लोगों की, मात्र 12.50% के आसपास रिटेल पब्लिक ने इसको होल्ड करा हुआ है। तो दोस्तों ये काफ़ी बढ़िया स्टॉक है क्योंकि इसमें प्रमोटर्स, डीआईआई, एफआईआई का पैसा लगा हुआ है। इसी वजह से मुझे लगता है ये स्टॉक आपको एक अच्छी रिटर्न दिखा सकता है आने वाले कुछ सालों में। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करना चाहूँगा। मैंने आपको हर स्टॉक के बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू दे दिया है। अगर आपको थोड़ा भी पसंद आया है, वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली आप लाइक कर सकते हो और नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हो कि ये वीडियो कैसा लगा और आपको कौन-कौन से स्टॉक पसंद आते हैं जो डेफिनेटली आपको मल्टीबैगर रिटर्न दे सकते हैं आने वाले फ्यूचर में। आप नीचे कमेंट करके शेयर कर सकते हो। और दोस्तों अगर आप वीडियो आपने अभी तक देखा है तो आपके साथ मैं इस सभी स्टॉक का चार्ट शेयर करता हूं जिसमें मुझे लगता है पर्सनली ये एक बेस्ट एंट्री पॉइंट हो सकती है और बेस्ट स्टॉप लॉस हो सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो अगर आपको ऐसे और वीडियो चाहिए तो।